Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग यहाँ पे क्लास टेन Geography जो Contemporary India पार्ट टू है उसके जो एमसीक्यूज दिए गए हैं एक्सरसाइज में उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो टोटल 29 एमसीक्यूज दिए गए हैं, सारे के सारे आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर पहला प्रश्न है कि आयरन रिसोर्स किस टाइप की रिसोर्सेस है, यानी दिए गए यहाँ पे जो ऑप्शन है उसमें से किस कैटेगरी में iron ore रिसोर्स को आप डालोगे। देखो, iron ore हमारी नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स की कैटेगरी में आएंगे, डी यहाँ पे ऑप्शन होगा, क्योंकि iron ore रिन्यू होने में हज़ारों सालों लग जाते हैं, ठीक है। तो नॉन रिन्यूएबल हमारी रिसोर्सेज होंगी iron ore, तो यहाँ के फर्स्ट का डी हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरा यहाँ पे दिया है कि टाइडल जो हमारी एनर्जी है उसको किस कैटेगरी में आप उसको डाल नहीं सकते, ठीक है, कैन not be put, किस कैटेगरी में आप उसको कैटेगराइज नहीं कर सकते। तो tidal energy जो हमारी है वो ओशियन से जनरेट होती है, टाइड से। तो आप यहाँ देखोगे जो टाइड्स रिप्लेनिसेबल है ये हमारी सही है, इस कैटेगरी में डाल सकते हैं। ह्यूमन मेड भी है, ह्यूमन के द्वारा बनाया जाता है tidal energy. टाइडल तो वैसे नेचुरली जनरेट होती है, बट एनर्जी हम ह्यूमन के द्वारा बनाए जाते हैं। ये बायोटिक है, लेकिन इसको नॉन रिसाइकलेबल में नहीं डाल सकते क्योंकि ये रिसाइकलेबल है, ठीक है। तो दो का डी हमारा आंसर हो जाएगा। तीसरा यहाँ पे प्रश्न है कि जो land degradation हो रही है पूरे इंडिया में, उसमें से खासकर Punjab में जो land degradation हो रही है उसका मेन रीजन क्या है। Punjab हरियाणा दोनों को एक साथ आप ले सकते हो। Punjab हरियाणा में जो लैंड की डिग्रेडेशन हो रही है वहाँ पे इंटेंसिव कल्टीवेशन के चलते लैंड डिग्रेड हो रही है। इंटेंसिव कल्टीवेशन का मतलब है कि वहाँ एक साल में एक से ज़्यादा क्रॉप उगाए जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र का यूज़ किया जा रहा है, उसके चलते यहाँ पे लैंड डिग्रेड कर रही है। तीन का हमारा ए यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चौथा यहाँ पे पूछा है कि terrace cultivation किस स्टेट में फॉलो किया जाता है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, टेरेस जो कल्टीवेशन होती है वो स्टेप फार्मिंग भी बोलते हैं, यानी सीढ़ीनुमा जो खेती होती है। सीढ़ीनुमा खेती कहाँ पे होंगी? जहाँ पे हिली एरिया होंगे। इन स्टेट में आप देखोगे तो हिली एरिया सिर्फ उत्तराखंड में है, ठीक है। तो चार का डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इसके अलावा terrace cultivation आप देखोगे जहाँ जहाँ पे हिल एरिया है, चाहे एमपी में हो, चाहे वेस्टर्न घाट ईस्टर्न घाट हो या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हो, सब जगह terrace cultivation होती है। तो चार का डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। पांचवा पूछा है यहाँ पे कि आ, किस स्टेट में black soil predominantly found होता है, यानी बहुत ज़्यादा फाउंड होता है black soil. तो दोस्तों black soil की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में black soil पाई जाती है। black soil हमारी बेसाल्टिक रॉक से बनी हुई है, बेसाल्टिक लावा से बनी हुई है।
और ये आप देखोगे महाराष्ट्र के अलावा गुजरात के जो सौराष्ट्र रीजन है, इसके अलावा कृष्णा गोदावरी के रीजन, मध्य प्रदेश के रीजन, यहाँ पे black soil मिलता है और यहाँ पे कॉटन की कल्टीवेशन होती है। तो पाँच का बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, आज का छठा यहाँ पे है कि जो हमारी डिप्लीट हो रही है flora and fauna, ठीक है, flora का मतलब है वेजिटेशन, fauna का मतलब है वाइल्ड लाइफ। तो flora और fauna की जो depletion हो रही है उसका वैलिड रीजन कौन सा नहीं है, तो यहाँ पे कौन सा वैलिड रीजन नहीं है चारों में से। तो देखोगे agriculture के एक्सपेंशन होंगी तो हैबिटेट लॉस होंगी, इससे हमारी flora fauna depletion होंगी, तो ये हमारे वैलिड रीजन है। लार्ज स्केल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से, प्रोजेक्ट से भी हमारी हैबिटेट लॉस होती है, ये भी हमारा वैलिड रीजन है। Grazing of fuel wood collection, देखो ग्रेजिंग आप करोगे, फ्यूल वुड कलेक्शन करोगे, इससे हमारी आ, बहुत ज़्यादा हैबिटेट लॉस नहीं होती है। तो यहाँ पे सस्टेनेबल एक तरह से प्रैक्टिस एक तरह से अपनाओगे तो यही हमारा सी आंसर हो जाएगा, ये हमारे वैलिड रीजन नहीं है। ठीक है, तो ग्रेजिंग और फ्यूल वुड कनेक्शन से हमारी flora and fauna की लॉसेस नहीं होती है। छः का हमारा सी यहाँ पे आंसर हो गया। सातवां है यहाँ पे कि कौन सा जो conservation strategy है, conservation strategy का मतलब flora fauna को कंजर्व करने के लिए जो स्ट्रेटजी है उसमें community की पार्टिसिपेशन इन्वॉल्व नहीं होती है। तो इनमें आप देखोगे तो ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट, बीज बचाओ आंदोलन, चिपको मूवमेंट, इन तीनों में community की पार्टिसिपेशन मस्ट है, community द्वारा ही इनिशिएट किया गया है। लेकिन demarcation of wild life sanctuary, ये देख, इसमें देखोगे तो इसमें गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट होती है। स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रपोज करती है कि आप इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट कर दो, तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट है उसके तहत वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट करता है और ये हमारी जो गवर्न होती है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत। तो यहाँ पे community की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है। सात का डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे मैचिंग करना है। लेफ्ट साइड में एनिमल्स प्लांट्स दिए गए हैं और राइट साइड में कैटेगरी ऑफ एग्जिस्टेंस। ठीक है, तो देखो ब्लैक बक की बात करें तो ब्लैक बक आप बात करोगे तो इंडेंजर्ड स्पेसीज हैं, इसको आप इसमें कैटेगरी कर सकते हो इंडेंजर्ड वाले में। अदर इंडेंजर्ड स्पेसीज की बात करें तो क्रोकोडाइल है, ठीक है, इंडियन वाइल्ड एस है, इंडियन राइनोज है, लायन टेल मकाऊ है, संघाई डियर है हमारे इंडेंजर्ड स्पीसीज में। एशियाटिक एलिफेंट की बात करें तो काफ़ी सफिशिएंट मात्रा है एशियाटिक एलिफेंट का, लेकिन ये संख्या कम हो रही है तो वल्नरेबल कैटेगरी में हमारी आ जाएंगी Asiatic elephant. Andaman wild pig की बात करोगे तो इंडेमिक है। इंडेमिक का मतलब है लोकली एक पर्टिकुलर हैबिटेट में मिलते हैं, अंडमान में मिलते हैं, तो अंडमान वाइल्ड पिग हमारे इंडेमिक हो जाएंगे। अदर इंडेमिक की बात करें तो बहुत सारे इंडेमिक हैं इंडिया में वेस्टर्न घाट में, लेकिन आप देखोगे अरुणाचल प्रदेश में भी आपको जो इंडेमिक है वो आपको आ, एक आपको देखने मिलेंगे एक आ, निकोबार में आपको निकोबार रीजन देखने को मिलती है और मिथुन आपको अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलती है, एंडेमिक जो स्पीसीज है। देखो हम हिमालयन ब्राउन बियर की बात करोगे तो हिमालयन ब्राउन बियर आपको रेयर स्पीसीज में है, यानी कि बहुत ही कम इसकी पॉपुलेशन बची हुई है, ठीक है। पिंक हेड डक की बात करें तो एक्सटिंक्ट हो चुका है। इसके अलावा चीता भी इंडिया में एक्सटिंक्ट हो गया है, तो पिंक हेड हेड डक आपको एक्सटिंक्ट कैटेगरी में आप इसको मैच कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया दोस्तों आठवां प्रश्न। अब नौवां प्रश्न की बात करें यहाँ पे तो मैचिंग करना है। तो देखो रिजर्व फॉरेस्ट आप इंडिया में देखोगे तो बहुत ही वैल्यूएबल फॉरेस्ट है, जो कि कंजर्वेशन के लिए, वाइल्ड लाइफ फॉरेस्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम यहाँ पे इसको मैच कर सकते हैं, मोस्ट वैल्यूएबल फॉरेस्ट हमारा रिजर्व फॉरेस्ट है, जो जनरली आप देखोगे 50% से ज़्यादा जो फॉरेस्ट है वो हमारी रिजर्व फॉरेस्ट है इंडिया की। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में आ, को प्रोटेक्ट किया जाता है, वन थर्ड हमारी आती है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में। ये अदर फॉरेस्ट होती है other than reserve forest, sorry यहाँ पे इसको कट, अदर फॉरेस्ट होती है जिसमें कि फर्दर डिप्लेशन को प्रोटेक्ट किया जाता है। अनक्लास्ड फॉरेस्ट में आप देखोगे तो ये हमारी इंडिविजुअल, कम्युनिटी, गवर्नमेंट तीनों मिलके इसको गवर्न करती है। अनक्लास्ड फॉरेस्ट हमारे इसको आप ए से मैच कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारी मैचिंग हो गया नौ का। अब दसवां यहाँ पे प्रश्न है, यहाँ पे पूछा है कि जो इन्फॉर्मेशन बिलो दिए गए हैं उसमें से आप बताओ सफरिंग फ्रॉम वाटर स्कैर्सिटी किस सिचुएशन में होगा। देखो वाटर स्कैर्सिटी का मतलब है कि वाटर की डिमांड बहुत ज़्यादा है और सप्लाई कम है। सप्लाई कम होने का रीज़न हो सकता है कि मान लो वहाँ पे रेनफॉल ही नहीं हो रही हो या वहाँ पे है वाटर सफिशिएंट बट पॉल्यूटेड हो, ठीक है। इसकी वजह से ड्रिंकेबल वाटर नहीं है तो डिमांड की हमारे फुलफिल नहीं कर पा रहा है तो वाटर स्कैर्सिटी आ जाएंगी। आप देखो कि वाटर स्कैर्सिटी इसमें से तो हमारी region having high annual rainfall but water is highly polluted, इसमें आप देखोगे सप्लाई साइड में प्रॉब्लम है तो हमारे सी में वाटर स्कैर्सिटी देखने को मिलती है। अब ग्यारहवां के यहाँ पे आंसर है, ग्यारहवां पूछा है कि जो स्टेटमेंट नीचे दिए गए हैं उसके आर्गूमेंट जो हमारी फेवर मल्टी रिवर प्रोजेक्ट कौन सा आर्गूमेंट फेवर नहीं करता है। तो मल्टीपर्पज़ जो रिवर प्रोजेक्ट बनाए जाते हैं वो हमारी वाटर को वहाँ पे जो मान लो वाटर स्कार्सिटी जो रीजन है उसको फुलफिल करने के लिए, तो ये हमारा वैलिड रीजन है, लेकिन यहाँ पे नॉन वैलिड रीजन पूछा हुआ है। दूसरा है multi project project to regulate water flow, water flow को रेगुलेट के लिए बनाया जाता है। Multi project, multipurpose project lead to large scale displacement and loss of livelihood. देखो ये भी हमारा आ, एक कारण होता है, यानी डिस्प्लेसमेंट होती है, लेकिन वैलिड रीजन नहीं है यहाँ पे, यानी फेवर आर्गूमेंट फेवर नहीं कर रहे हैं multipurpose प्रोजेक्ट बनाने का। तो यही हमारा सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा कि जो multipurpose प्रोजेक्ट जो बनाने हैं उससे हमारी लार्ज स्केल डिस्प्लेसमेंट होती है, लॉस ऑफ लाइवलीहुड होती है, इसके चलते हमारी ये फेवर नहीं करती है।
बारहवां यहाँ पे प्रश्न है, ये रहा सम फॉल्स स्टेटमेंट दिए गए हैं, उसको आपको करेक्ट करना है। तो पहला स्टेटमेंट दिया है कि जो हमारी मल्टीप्लाइंग अर्बन सेंटर होती है, यानी अर्बनाइजेशन हमारी बढ़ रही है, डेंसिटी भी बढ़ रही है, लाइफ स्टाइल भी अर्बन लाइफ स्टाइल बढ़ रही है, उसके चलते यहाँ पे बोल रहा है कि proper utilization of water resources हो रही हैं, लेकिन ये हमारी गलत है, proper utilization of water resources नहीं हो रही है, ठीक है। ये नेगेटिव हो जाएगा कि अर्बन लाइफ स्टाइल चेंज होने के चलते बहुत सारा वाटर के कंजप्शन बढ़ रहे हैं, डेंसिटी पॉपुलेशन होने के चलते वहाँ पे जो वाटर की रिसोर्सेज है वो अनसस्टेनेबल यूज कर रहे हैं, तो इसके चलते हमारी वाटर स्कैर्सिटी की प्रॉब्लम और बढ़ रही है, ठीक, प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं हो रहे हैं, यहाँ पे आप करेक्ट कर लेना। बी दिया है regulation and damaging river does not affect the river natural flow and its sediment flow. देखो डज not नहीं होगा, डज इफेक्ट, क्योंकि रेगुलेटिंग आप डैमिंग रिवर करोगे तो जो नेचुरल जो फ्लो होती है रिवर का वो अफेक्ट होती है, इसके चलते वहाँ के जो एक्वेटिक लाइफ होती है वो भी हमारे मूवमेंट फ्रीली नहीं कर पाता। इसके अलावा वहाँ पे सेडिमेंट का डिपॉजिट हो जाता है बॉटम पे, बॉटम में सेडिमेंट का डिपॉजिट हो जाएगा। पहले रॉकी सरफेस होती थी, एक्वेटिक जो लाइफ है वो रॉकी सरफेस पे हैबिटेट उनका होता था, लेकिन सेडिमेंट डिपॉजिट होने के चलते रॉकी सरफेस हट जाती है, उसके चलते भी एक्वेटिक लाइफ में प्रॉब्लम होती है। तीसरी प्रॉब्लम होती है डैमिंग, रेगुलेटिंग और डैमिंग रिवर के चलते। यहाँ पे सी दिया है कि गुजरात में जो साबरमती बेसिन है वहाँ पे फार्मर ने प्रोटेस्ट नहीं किया था जब उनको वहाँ के पानी को अर्बन एरिया में सप्लाई किया जाने लगा ज़्यादातर, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों प्रोटेस्ट किया गया था, एजिटेट बहुत ज़्यादा किए थे, वहाँ पे रायट भी हुआ था, तो ये हमारी इसको आप करेक्ट कर सकते हो। राजस्थान में दोस्तों अभी इंदिरा गांधी कैनाल जो पेरेनियल एक तरह से कैनाल हो गया, उसके चलते जो पुरानी उनकी प्रैक्टिस है roof top rain water harvesting, वो वहाँ पे प्रैक्टिस अब नहीं कर रहे हैं, ठीक है। उनकी प्रैक्टिस करने का जो है वो हमारी कमी आ रही है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि गेन पॉपुलैरिटी, लेकिन अभी पॉपुलैरिटी गेन नहीं कर रही है, इसको आप करेक्ट कर सकते हो। दोस्तों तेरहवां यहाँ पे है कि जो हमारी बताना है आपको सिंगल क्रॉप यदि ग्रो किया जाता है लार्ज एरिया में तो उसको किस टाइप की agriculture उसको बोलते हैं। तो सिंगल क्रॉप को लार्ज लार्ज एरिया में कॉमर्शियल के लिए आप ग्रो करोगे तो हमारी प्लांटेशन agriculture के अंतर्गत आती है, तो बी में इसको आप कैटेगरी कर सकते हो। चौदहवां पूछा है कि रबी क्रॉप कौन सी नहीं है। देखो राइस हमारी खरीफ क्रॉप है, सॉरी रबी क्रॉप है कौन सा पूछा है यहाँ पे, तो राइस हमारी खरीफ क्रॉप है। खरीफ क्रॉप का मतलब है यहाँ पे बरसात में उगाई जाती है। मिलेट भी हमारी बरसात में उगाई जाती है, कॉटन भी बरसात में उगाई जाती है। ग्राम को, चने को हम कब उगाते हैं? ठंडी में उगाते हैं। ये हमारी रबी क्रॉप है। तो सी यहाँ पे चौदह का सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा।
पंद्रहवां है कि लेगुमिनस क्रॉप कौन सा है इसमें, तो लेगुमिनस क्रॉप ऐसे क्रॉप होते हैं जिसमें कि क्या होती है कि नाइट जो उसके जो रूट होते हैं उसमें बैक्टीरिया होते हैं, लेगुमिनस बैक्टीरिया होते हैं, वो हमारी नाइट्रोजन के फिक्सेशन करते हैं। तो सॉइल में नाइट्रोजन को वहाँ पर रिस्टोर किया जाता है। ऐसे प्लांट हमारी लेगुमिनस प्लांट पे आते हैं और ये प्लांट हमारी पल्सेस होते हैं, दाल होते हैं। दाल में भी दोस्तों सारे दाल होते हैं, अरहर दाल को छोड़ के, यानी कि अरहर दाल को लेगुमिनस प्लांट क्रॉप नहीं बोलते हैं। इसके अलावा सारे हमारी पल्सेस होती है वो हमारे लेगुमिनस प्लांट होते हैं। तो पंद्रह का ए यहाँ पे आंसर हो जाएगा। सोलहवां यहाँ पे which one of the following minerals is form by decomposition of rock. Rock के decomposition से कौन सा minerals यहाँ पे मिलते हैं? दोस्तों बॉक्साइट हमारी है, बॉक्साइट आप देखोगे तो रॉक की जो decomposition होते हैं उससे हमारी बॉक्साइट रॉक हमारी बनते हैं या minerals बनते हैं। तो सोलह का हमारा बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। सत्रहवां पूछा है Koderma जो Jharkhand में है किसका leading producer है? तो Koderma Jharkhand में दोस्तों मीका, मीका minerals का लीडिंग प्रोड्यूसर है और वर्ल्ड क्लास की यहाँ पे मीका की जो क्वालिटी है आपको देखने मिलेंगे Koderma में। इसके अलावा मीका आपको गया में भी देखने मिलते हैं, छोटा नागपुर रीजन में जनरली मीका देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे सत्रह का बी आंसर हो जाएगा। अठारहवां यहाँ पे कि जो हमारी minerals की जो decomposition होती है वो हमारी किस रॉक के strata में होती है, बॉटम में होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कि सेडिमेंट्री रॉक होते हैं, सेडिमेंट्री रॉक के strata में हमारी minerals के डिपॉजिट होते हैं और सेडिमेंट्री रॉक में आपको कोयला मिलेंगे, पेट्रोलियम मिलेंगे और बहुत सारे minerals आपको मिलते हैं सेडिमेंट्री रॉक में। तो अठारह का ए यहाँ पे आंसर हो जाएगा। उन्नीसवां यहाँ पूछा है कि मोनाजाइट सैंड में कौन सा मिनरल पाया जाता है? तो मोनाजाइट जो सैंड है वो आपको केरला के बीच में देखने मिलते हैं और केरला के बीच में थोरियम का डिपॉजिट है, ठीक है। तो मोनाजाइट सैंड में हमारी थोरियम जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं उसके यहाँ पे मिलता है। तो उन्नीस का सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे पूछा है कि लाइमस्टोन किस इंडस्ट्री के रॉ मटेरियल है? तो दोस्तों लाइमस्टोन में कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम कार्बोनेट मिलते हैं और सीमेंट और हमारी आयरन स्टील इंडस्ट्री दोनों में रॉ मटेरियल तरह के यूज होते हैं। तो बीस का यहाँ पे बी आंसर हो जाएगा। यहाँ पे स्टील आयरन इंडस्ट्री दिया नहीं है तो सीमेंट इंडस्ट्री में हमारी रॉ मटेरियल लाइम स्टोन का यूज होता है। इक्कीसवां क्वेश्चन है यहाँ पे, which one of the following agency market steel for the public sector plant. Public sector plant में स्टील का प्रोडक्शन किस कंपनी में किया जाता है? सेल हमारी है steel authority of India limited, एक महारत्ना कंपनी है। यहाँ पे स्टील के प्रोडक्शन किया जाता है और यहाँ पे इंटीग्रेटेड प्लांट आप देखोगे तो छोटा नागपुर के रीजन में आपको देखने मिलेंगे, जैसे राउरकेला में राउरकेला स्टील प्लांट, बोकारो में बोकारो स्टील प्लांट, भिलाई में Bhilai steel plant, Durgapur steel plant, ये हमारी सेल की इंटीग्रेटेड प्लांट है और एक महारत्ना कंपनी है और इंडिया में टोटल दस महारत्ना कंपनी है।
बाईसवां की बात करें तो बॉक्साइट रॉ मटेरियल यूज करके कौन सा यहाँ पे आपको प्रोडक्ट बनाया जाता है? तो एल्मुना, एल्युमिनियम जो स्मेल्टिंग होती है उसमें बॉक्साइट की रॉ मटेरियल यूज करते हैं, ठीक है। तो बाईस का हमारा ए आंसर हो जाएगा। Bauxite raw material aluminium smelting में यूज किया जाता है। और अभी आप देखोगे तो यूपी की जो सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे हिंडाल्को में, हिंडाल्को जो स्टील प्लांट है वहाँ पे एल्युमिना के स्मेल्टिंग प्लांट लगाई गई है। तेईसवां यहाँ पे जो टेलीफोन कंप्यूटर्स किस इंडस्ट्री के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है? तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स जो हमारी इंडस्ट्रीज होती है वहाँ पे आपको टेलीफोन और कंप्यूटर्स हमारे बनाए जाते हैं। तो हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्रीज कैटेगरी में हमारे टेलीफोन और कंप्यूटर बनाए जाते हैं। तीस, तेईस का हमारा बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पूछा दोस्तों ईस्ट वेस्ट जो कॉरिडोर है वो किस लोकेशन को कनेक्ट करते हैं? तो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है आप जो हमारी असम की जो सिलचर है वहाँ से कनेक्ट होती है और जो गुजरात की पोरबंदर जो पोर्ट है उसको कनेक्ट करती है। सिलचर पोरबंदर बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। और आपको कमेंट करके बताना है कि ईस्ट वेस्ट जो कॉरिडोर है वो कौन सा नेशनल हाईवे है, यानी नेशनल हाईवे का नंबरिंग क्या है वो आपको कमेंट करके बताना है। तो चौबीस का हमारा बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। पच्चीसवां है कि कौन सा जो हमारी ट्रांसपोर्ट की मोड्स हैं वो रिड्यूस होती है ट्रांसशिपमेंट लॉसेस। ट्रांसशिपमेंट लॉसेस का मतलब है कि आप जैसे मान लो ट्रक से आप बालू को, सैंड को आप ट्रांसपोर्ट करते हो तो बहुत ज़्यादा जो बालू होता है वो रोड के किनारे थोड़ा थोड़ा झड़ता रहता है, गिर जाता है, उससे हमारी ट्रांसशिपमेंट लॉसेस होती है। तो किससे हमारी ट्रांसशिपमेंट लॉसेस कम होती है? तो पाइप वे दोस्तों मॉडर्न हमारी जो अभी ट्रांसपोर्ट वे है इससे हमारी ट्रांसशिपमेंट लॉसेस कम होती है और डिले भी हमारी कम होती है। तो पच्चीस का सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। छब्बीस यहाँ पे है आ, कि एच वी जे जो पाइपलाइन है, गैस पाइपलाइन है, किस स्टेट को कनेक्ट नहीं करती है? तो एच वी जे का फुल फॉर्म, फुल फॉर्म यदि आप देखोगे तो एच का मतलब है हजीरा जो गुजरात में एक लोकेशन है, वी का मतलब है यहाँ पे विजयपुर जो मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, जे का मतलब है जगदीशपुर जो यूपी का लोकेटेड है। तो यहाँ पे देख सकते हो मध्य प्रदेश, यूपी और गुजरात ये हमारी हो गई। महाराष्ट्र में आपको ये पाइपलाइन नहीं देखने को मिलती है। छब्बीस का बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो सत्ताईसवां देख लेते हैं यहाँ पे कि कौन सा पोर्ट डीपेस्ट लैंडलॉक पोर्ट है और वेल प्रोटेक्टेड पोर्ट है along east coast. East coast का मतलब है उड़ीसा वाली कोस्ट, उड़ीसा से तमिलनाडु कोस्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखोगे जो विशाखापट्टनम पोर्ट है, वाइजैग पोर्ट है, एक डिफेंस पोर्ट भी है जो हमारी डीपेस्ट भी है और लैंडलॉक भी है और वेल प्रोटेक्टेड भी है, ठीक है। तो सत्ताईस का डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम।
अट्ठाईस की बात करें तो यहाँ पे कौन सा mode of transportation जो है सबसे इम्पोर्टेंट है इंडिया में, तो रेलवेज आप बोल सकते हो, रेलवेज सबसे ज़्यादा या महत्वपूर्ण हमारी ट्रांसपोर्ट की मीन्स है इंडिया में। अट्ठाईस का बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। आज का I think last यहाँ पे क्वेश्चन है उनतीसवां। यहाँ पे पूछा है कि which one of the following terms use to describe trade between two or more country. दो या दो से अधिक कंट्री के बीच में जो ट्रेडिंग होती है उसको बोलते हैं इंटरनेशनल ट्रेड। तो यहाँ पे बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा इंटरनेशनल ट्रेड। तो ये हमारा हो गया दोस्तों क्लास टेन की जो हमारी Geography की एमसीक्यूज थे उसको हम लोग डिस्कस किए। टोटल ट्वेंटी नाइन एमसीक्यूज को यहाँ पे डिस्कस किए। तो I hope दोस्तों यहाँ पे वीडियो आपको पसंद आए होंगे। प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसे लग रहे हैं आपको। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ।